Delhi University forms आज लास्ट डेट है हमारे पास अप्लाई करने के लिए। तुम सबको कुछ बातें जाननी जरूरी है। डेट एक्सटेंड नहीं होने वाली है, किसी गलत फहमी में मत रहना कि हमारी डेट्स एक्सटेंड हो जाएंगे अगर कल भरते हैं परसों भरते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के जो Delhi University के 2021 के फॉर्म्स थे उनकी भी डेट एक्सटेंड नहीं हुई थी। I am requesting each and every one of you, हमारी DU JAT की भी डेट्स आ गई है, DUET की भी डेट्स आ गई है। कोई भी यार इस गलत फहमी में मत रहना कि मैं कल परसों फॉर्म भर दूंगा। आज लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट अगस्त। बहुत सारे स्टूडेंट्स के यहाँ पे फॉर्म्स भरते हुए पेमेंट तो डिडक्ट हो रही है बैंक अकाउंट से, बट उनके फॉर्म में कुछ लिखा हुआ ही नहीं आ रहा कि फॉर्म एक्सेप्टेड, रिजेक्टेड, अप्रूव हो गया नहीं हुआ है। तो यार उस केस में अगर आपकी बैंक अकाउंट से पेमेंट डिडक्ट हो गई है, टेक्निकल ग्लिच आ रहा है बहुत सारे Delhi University के फॉर्म्स के अंदर, घबराने की एक भी परसेंट आपको जरूरत नहीं है, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है। जस्ट फॉर द सेफ्टी, एक सेफ साइड पे रहने के लिए आप एक और फॉर्म भर सकते हो, उसमें भी अगर पेमेंट डिडक्ट हो जाती है, अप्रूव लिखा नहीं आता तो घबराओ मत, ये टेक्निकल ग्लिच है, ये अपने आप रिजॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेरी जो है वो है OBC category, SC category, ST category की। मेरा ना थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले का सर्टिफिकेट है, 2013 2012 का सर्टिफिकेट है, तो क्या मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा? तुम्हारा फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। Delhi University और the colleges which are going to give you admission in future date, जब तुम्हारी कट ऑफ आ रही होंगी, they will definitely ask you for revise documents, जिसमें आपका थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो बने होने चाहिए। तो अभी के लिए आप क्या कर सकते हो, एक्नॉलेजमेंट स्लिप आप सबमिट कर सकते हो। अगर आपने ओबीसी कैटेगरी के लिए अप्लाई किया है तो एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपको मिली होगी, उसको आप सबमिट कर सकते हो। कोई पुराना OBC, SC, ST, PW certificate है उसको भी आप सबमिट कर सकते हो, बट नए सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दो। Ultimately Delhi University is definitely going to ask you कि भाई नया सर्टिफिकेट कहां है, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो सर्टिफिकेट बना था वो कहां है। तो इस केस में आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, बट मेक श्योर जैसे ही आपको टाइम मिले अभी के अभी अप्लाई कर दो नए सर्टिफिकेट के लिए, ताकि जब हमें फाइनल एडमिशन मिल रहा हो ना Delhi University के किसी भी कॉलेज में, हमें कोई भी परेशानी ना हो। कुछ लास्ट मोमेंट टिप्स मैं यहाँ पे आपको देना चाह रहा हूं। अगर आपको किसी भी तरह लगता है नहीं यार मेरा फॉर्म गलत भरा गया, मैंने एंट्रेंस के लिए येस लिखना था, एंट्रेंस के लिए नो लिख दिया, या मेरे को स्पोर्ट्स कोटा में अप्लाई करना ही नहीं था और मैंने गलती से स्पोर्ट्स कोटा के अंदर भी अप्लाई कर दिया, तो प्लीज इट्स अ रिक्वेस्ट, एक नया फॉर्म भर दो। ढाई सौ रुपए का फॉर्म है, साढ़े सात सौ रुपए, पंद्रह सौ रुपए का फॉर्म है, पर यार ये लाइफ टाइम सिचुएशन का सवाल है तुम्हारी। लाइफ टाइम तुम्हारा Delhi University में जिस भी कॉलेज में तुम्हारा होने वाला है, लाइफ टाइम तुम्हारा उसके साथ टैग, ब्रांड नेम एसोसिएट हो जाएगा। तो यार प्लीज उस केस में लापरवाही मत करना। अगर इन केस जरा सी भी दिक्कत हो रही है कि नहीं यार मेरे को लग रहा है मेरा फॉर्म में कुछ ना कुछ घपला है, हो सकता है मैं जनरल कैटेगरी का हूं पर मैंने ओबीसी भर दिया, तो यार जनरल कैटेगरी का भी फॉर्म भर दो, ओबीसी कैटेगरी के लिए भी एक फॉर्म भर दो, तो यार उससे कुछ फ्रॉड नहीं होने वाला। जिसका सर्टिफिकेट जब तुम्हें मिल जाएगा उस कैटेगरी में फिर तुम कट ऑफ के अंदर एडमिशन लेना शुरू कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम ग्रुप पे सारे ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पे अब नोटिफिकेशंस आने वाली है तुम्हारे पास, कब कट ऑफ आएगी, कौन सा कॉलेज बेटर है तुम्हारे पास, BCom honours, BCom programme, econ honours, maths honours, physics honours, इन सबकी मैं लिस्ट लेके आने वाला हूँ। Top ten colleges, top five colleges, non campus मिलेगा या नहीं मिलेगा, कॉलेज प्रेडिक्शन हम कर रहे होंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी जाके ज्वाइन कर सकता है। वहां पे आपके पास लेटेस्ट नोटिफिकेशन आती रहती हैं। अब तुम्हारी Delhi University की फर्स्ट कट ऑफ कब आएगी उसके बारे में मैं जल्दी वीडियो लेके आ रहा हूँ। ऑल द बेस्ट, लाइक करो, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दो, और हाँ फॉर्म फिल करना मत भूलना। बहुत ही बढ़िया तुम्हें कॉलेज मिलेगा, ये मैं प्रे कर रहा हूँ डे वन से। All the best.